अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। क्या बोलूँ इस मोटी संडी को, बोल रही है कि बहुत डाइट कर ली, अब मैं है ना चाय पराठा खाऊंगी। कब डाइट की भाई उसने? इससे पहले वाले वीडियो में ये वहाँ पे जा रही थी फसादन के पास में, उसको रिश्वत देने के लिए मुंह बंद रखाने का और अपने तलवे चटाने का, इसलिए इसने नाश्ता नहीं की। उसके एक दिन पहले भी ये पता नहीं कहाँ गई थी तो इसने नाश्ता नहीं की थी। लेकिन ये बोलना कि मैं तो डाइट कर रही हूँ, भाई तू इतना ठूसी इतना करी, और तूने क्या बोली कि बच्चे लोगों को मैंने स्कूल भेज दी हूँ। अरे पिटारा, तू बच्चों को स्कूल भेजेंगी, तैयार करके तूने भेजी है और तू दिखाएंगी नहीं वीडियो में, ये तो हो ही नहीं सकता है। और तू कितना झूठ बोलती है ना, वो तेरे वीडियो से खुद ही पकड़ा जाता है। किस तरह से तू घड़ी को हाइड कर रही होती है, किस तरह से तू घड़ी को छुपा रही होती है ना, उससे पता चलता है कि तूने बच्चों को स्कूल भेजी है या किसने भेजा है। और तू इतनी बेशर्म है, तूने दाल वगैरह सब दिखाई, बोली आज हम ये बनाएंगे, और फिर डायरेक्ट तू खाते हुए दिखा रही है। पिटारा तू बनाती है ना तो तू प्रॉपर उसके ऊपर वीडियो बनाती है, क्यों? क्योंकि तेरे पास में कंटेंट नहीं है। और अगर तू काम करती है ना तो वो तेरे लिए बहुत बड़ा कंटेंट होता है, तो तू ज़रूर दिखाती है। लेकिन तेरे को ना झूठ बोलने की आदत है, तेरे को तेरी माँ ने सिखाई है ना स्कूल के टाइम से, बचपन से सिखाई है कि बेटा झूठ बोलो, इसके लिए तू अपनी ज़िंदगी झूठ पे चला रही है और यहाँ वाईटी पे लोगों को झूठ बता रही है। शर्म आनी चाहिए तुझे। और पिटारा ने यहाँ पे गलती करी दी इसकी, जब आयत को लेके ये इतनी कंटेंट बना रही थी, इसको दिखा रही थी बार बार और बोल रही थी तुम कहाँ गई थी, मैं तुम्हें ढूंढने गई थी, मैं तुम्हें ढूंढ रही थी, कल से तुम कहाँ थी। तो पीछे घड़ी नज़र आ गई, इसने क्या बोली, मैं बच्चों को स्कूल भेज दी हूँ नाश्ता करा के और जो भी तैयार करके। और जब आयत को दिखाई है तो पीछे घड़ी में शाम के पाँच बज रहे हैं। बताओ, शाम के पाँच बजे ये औरत नाश्ता कर रही है और इसकी बेटी का मुंह देख के साफ नज़र आ रहा है कि वो जस्ट सो के नहीं उठी है, वो उसके मुंह से ना सूजन उतर गई है सो के उठने की। मतलब कि आयत तो कल रात को जल्दी सो ही गई थी, वो सुबह उठ गई होंगी। ये मोटी अब भी उठ के डायरेक्ट नीचे आई है क्योंकि बच्चे तो इसको संभालते ही रहते हैं, गार्डन वगैरह लेके गए होंगे। तो ये जब बाहर से आयत आई है तो ये इसके साथ में वीडियो बना रही है और ये दिखा रही है कि आयत अभी सो के उठी है। तो आयत तो सुबह ही सो के उठ गई होंगी, ये मोटी शाम को पाँच बजे सो के उठी है और बार बार उसको बोल रही है तुम कहाँ चली गई थी, तुम कहाँ चली गई थी। अरे बस कर दे पिटारा, तू ऐसे तो झूठ बोलती ही बोलती है, बच्चों के सामने भी तू इतना झूठ बोलती है, शर्म आनी चाहिए तेरे को। और देखो जब तैयबा स्कूल से आई है तो ये उसको बोल रही है, मतलब स्कूल से आई है मीन्स कि ये प्रॉपर एक्टिंग करवाती है। अब ये खुद अगर शाम को पाँच बजे सो के उठी है तो जाहिर सी बात है बच्चे तो कब का आ गए होंगे, लेकिन इसने तैयबा को कैमरे में लेने के टाइम पे एक्टिंग करने लगाई कि इस तरह से प्रेजेंट करो कि तुम अभी सो स्कूल से आई हो। कितनी झूठी मक्कार है ना पिटारा, मतलब कि उसको यूनिफॉर्म पहना के रखती है कि मुझे वीडियो बनाना है तो यूनिफॉर्म पहन के आओ ताकि मैं वीडियो बनाऊं कि तुम अभी स्कूल से आई हो। कितनी मक्कार औरत है पिटारा तू।
और इसके बेटे का ये जो बता रही है ना, वो एकेडमी जा रहा है, एकेडमी जा रहा है, तो वो फुटबॉल एकेडमी जा रहा है, उसका ट्यूशन इसने छुड़ा दी है और स्कूल भी उसका बेटा नहीं जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ थोड़ा बहुत कभी कभार दिखावा के लिए बताती है, वरना रोज़ वो उसको नहीं बताती है कि देखो ये स्कूल से आ गया है करके नहीं बताती है। क्यों? क्योंकि वो सोता रहता है। वो एकेडमी जाने के टाइम पे शाम को उठता है, वरना तो वो ना स्कूल जा रहा है ना ट्यूशन जा रहा है। ये है ना झूठ बोलती है अपने वीडियो में, और जानबूझ के इसने इस तरह से झूठ बोली है कि वो दूसरी क्लास में उसको एकेडमी में डाले, मिस ने बोले कि इसकी है ना बुकें बहुत ज़्यादा हो गई है। अच्छा, आधे से ज़्यादा साल निकल गया तब तलक के मिस को होश नहीं था कि इसकी बुकें ज़्यादा हो गई है। अब जाके उसको होश आया है कि इसको कहीं और डालो, इसकी बुकें ज़्यादा हो गई है। देख लो कितना झूठ बोलती है ये। आधे में से ट्यूशन छुड़ा के उसको फुटबॉल पे लगा के रखी है और झूठ बोलती है कि मिस ने ये बोली है तो मैंने छुड़ा दी हूँ, ताकि लोगों को जवाब ना देना पड़े कि ये क्यों नहीं जा रहा है लड़कियों के साथ में ट्यूशन, इसको फुटबॉल की जगह ट्यूशन भेजो, इसकी पढ़ाई करवाओ। जाहिर सी बात है लोग बोलेंगे। इसके लिए इसने पहले से सोच समझ के रखी थी और आज इसने ये ड्रामा की, तो शर्म नहीं आई इस घटिया औरत को। और इस तरह से पिटारा जो तू बच्चों को प्यार जता जता के बोलती है ना कि मैं तुम्हें ढूंढने गई थी, मैं तुम्हारे लिए ये लेने गई थी, वो लेने गई थी, तो इतना जताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तेरे बच्चों को ना आदत है, उनको पता है कि हमारी माँ है ना एक अय्याश औरत है, क्योंकि बच्चे बिल्कुल भी ना रोते हैं, ना तुझे याद करते हैं, ना जिद करते हैं, और ना ही उनकी तबीयतें ख़राब होती है तेरे बिना। जो तू तैयबा को पूछ रही थी आज, और कल तू मुस्तफ़ा को पूछ रही थी मेरे बिना घर कैसा था, क्या बोली तैयबा ने, अच्छा भी था, मज़ा भी आ रही थी, नहीं भी आ रही थी। असल में वो बोलना चाहती थी कि बहुत अच्छा था, क्योंकि हमें तो फ़र्क ही नहीं पड़ता है, ऐसे भी तो तू भटकते रहती है हम लोगों को छोड़ छोड़ के। अगर कि उसको छूट मिल जाए ना, वो ये बोलेंगी तो है ना, ये सब जताया मत कर कि तेरे बिना बच्चे लोगों को तेरा एहसास होता है, नहीं होता है। ये वीडियो में भी तू भटकने के लिए निकली ना, आने के बाद में अगर आयत को देखोगे तो गाड़ी लगाने के लिए जो वो दिखा रही थी कि गाड़ी आगे लाओ आगे लाओ करके, तो वो एकदम नॉर्मल थी। अगर के बच्चों को आदत रहती है ना तो वो रोते हैं, वो रोते बैठते, माँ को देख के भाग के आके चिपकते, रो देते हैं। लेकिन इसके बच्चे बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करते। क्यों? क्योंकि उनको दिन रात ये छोड़ छोड़ के जाती है, दिन रात वो बच्चे अकेले रहते हैं, तो उनको आदत है। तो ये सब इंटरव्यू है ना, मत लिया कर पिटारा कि मेरे बिना घर कैसा था, मेरी याद आई, मेरी कमी महसूस हुई। लख दी लानत है तेरे ऊपर। और इसको सिर्फ और सिर्फ सोने की ही पड़ी रहती है ना। उसको बोल रही है मैं तुम्हारे लिए ना कैसल ढूंढने गई थी, वहाँ पे तुम मुझे सोने दोगी, वहाँ पे मेरा बेड होगा। लख दी लानत है, सोते ही तो रहती है, और किसके साथ, दामादों को भी नहीं छोड़ेंगी क्या घटिया औरत।
वैसे सोचो कि पिटारा को कितनी पंचायत रहती है, कितना सास बनती है ना कौसर की। आप लोगों ने कभी कौसर के मुंह से सुना है? गोंचू उसके मुंह पे कैमरा रखे रहता है तो उसके मुंह से आप लोगों ने सुना है कि पिटारा ने आज क्या बनाई, पिटारा ने आज क्या खाई, उसके भर-, घर के लिए क्या खरीद के लाए हो, कौन सी सब्जी लाए हो, कौन सा चिकन लाए हो, कौन सा मटन, कभी सुने हैं कौसर के मुंह से? लेकिन इसके मुंह से आप लोगों ने हर बार सुने होंगे नहीं, कौसर के लिए क्या लाए, वहाँ के लिए क्या लाए, वहाँ क्या पक रहा है, वो क्या कर रही है। अरे रे रे पिटारा, उसके नाम के बिना बेचारी लंगड़ी लूली अपायज औरत, उसके नाम के बिना तेरा चैनल ही नहीं चलता ना। इतनी ये क्या बोलूं गाली निकल रही है मुंह से। गोंचू को भेजी थी बाजार लाने के लिए औरत को, क्योंकि ये तो मर्द है ना, ये टांगे उठा के सोती रहती है। तो वो गया था बाजार लाने के लिए, तो उसको पूछ रही है वहाँ के लिए क्या लेकर आए हो, वहाँ पे क्या बनने वाला है, उसके लिए क्या लाए हो। देख लो कितनी इसको पंचायत रहती है, कितना ये कौसर के नाम का सदका खाती है और कितना उसके घर में ताक झांक करती है घटिया औरत। बताओ भाई, ये औरत कोई काम नहीं करती है, इसके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है, कोई मेहनत नहीं, कुछ भी नहीं करती है, फिर भी बोलती है बहुत थक गए थे, कल पूरा दिन सफ़र में गया तो बहुत थक गई थी। हाँ पिटारा, टांगे उठा के थक गई होंगी ना तभी। और ये जो जोर लगा के हैया, जोर लगा के हैया वाला जो तू सीखी है, ये कहीं तू बेडरूम में तो नहीं बोलती है किसी को जोर लगा के हैया? थोड़ा सी सुधर जा पिटारा, बहुत ज़्यादा ही गलीच हरकतें कर रही है तू। और पिटारा बता रही थी कि वो अपने घर का जो गलीच कोना पड़ा है, जो बदबूदार कूड़े वाला, वो खाली कर रही है। तो यहाँ से वहाँ, अ, पता नहीं बैग इधर उधर कर रही है और वो जगह को खाली कर रही है। बोलती कम नहीं पड़ना चाहिए, कम नहीं पड़ना चाहिए। क्या लगता है आप लोगों को वहाँ पे ये क्या रखने वाली है ऐसा जो इसको वहाँ पे जगह चाहिए? बोल रही अगर जगह कम पड़ेगी तो मैं यहाँ से फर्नीचर भी हटाऊंगी। वो फर्नीचर फेंकेंगी नहीं, खाली हटाएंगी, क्योंकि वो फर्नीचर अन्नू के ब-, इसमें देना है ना, दहेज में देना है। लिख के रख लो, वो फर्नीचर ये इसके दहेज में ज़रूर देंगी। और अम्मी को भी बड़ा याद किया जा रहा था, अम्मी के लिए सूट लेकर आई हूँ, सर्दियाँ आए तलक के अम्मी आ जाएंगी। तो भाई अम्मी का आना, जगह का बनना, और बोल रही थी मेहमान चले जाएंगे ना, उसके बाद मैं अनाउंस करूँगी कि मैं क्या बिजनेस कर रही हूँ। तो भाई बिजनेस क्या करेंगी पिटारा तू, तेरा वही बिजनेस है कि दूसरों को लूटना और ख़ुद के अंदर भरना झूठ बोल के, है ना। मेरे ख्याल से ये कपड़े वगैरह का ही कुछ बिजनेस कर रही है, जिसको लेके ये पागल को लग रहा है कि मैं बहुत बड़ी वो कोई ये हूँ, फैशन डिजाइनर हूँ और लोग मेरे पास में आते रहेंगे। और लख दिलाना था पिटारा तेरे ऊपर। बाकी एक बात और उड़ती उड़ती पता चली है, खबर आई है कि इसकी अम्मी जो आ रही है ना, तो सिर्फ और सिर्फ इसको चाटने के लिए नहीं आ रही है। मेरे को खबर मिली है कि ये जो अन्नू है ना, इसका भी रिश्ता होने वाला है, जिसके लिए इसकी अम्मी आ रही है अन्नू का रिश्ता करवाने के लिए। अब शादी होती है कि नहीं होती है वो नहीं पता, लेकिन हाँ रिश्ता हो रहा है और किससे हो रहा है वो अभी तक के नहीं पता चला है, बहुत जल्दी पता चलेगा। लेकिन हाँ अन्नू का रिश्ता हो रहा है ये पता चला है। अब इसकी अम्मी आएंगी, देखेंगी, बात होगी, फिर इन लोग डिक्लेयर करेंगे या नहीं करेंगे वो तो वक्त बताएगा। कि आप लोगों ने पिटारा के घर में बैग देखे यार, इतने बैग, ऐसा लग रहा है जैसे बैग बेचने का है इसको संडे बाजार जाके। ये औरत कितनी ज़्यादा, अ, क्या बोलते हैं वो कीड़े नहीं रहते जो कितनी भी साफ जगह पे रखो रेंग के जाते गटर में, उस तरह की ना ये कीड़ी है। इसको ना कितना भी पैसा आ जाए, कुछ भी आ जाए, लेकिन वो जो एक हरकतें हैं ना इसके अंदर, अ, जैसे कचरा जमा करने की और झूठ बोलने की, गंदे संदे रहने की और भिखारियों की तरह हरकतें करने की, वो कभी भी नहीं जाने वाली इसके अंदर से। इतना बड़ा घर है फिर भी इसके घर में जगह नहीं है, हर क-, हर जगह पे पसारे, हर जगह पे कचरा। अच्छा एक बात और, वो जो अन्नू का होने वाला फर्नीचर है, जो उसके दहेज का होने वाला फर्नीचर, उसके ऊपर मैट्रेस रखे हुए हैं। और रमज़ा ये सॉरी इसका मुस्तफ़ा बता रहा था कि वहाँ पे हम लोग जाके छुपते हैं, और उसने ये भी बोला कि आयत को भी हम लोग उधर पे छुपाते हैं। और ये बात ये औरत को पता ही नहीं। देखो इतनी हैरत से पूछ रही है और बोल भी रही है मेरे को तो पता ही नहीं। अरे तेरे को कहाँ से पता होगा पिटारा, पूरी रात तू यारों के साथ में बिजी रहती है, पूरा दिन तू सोते रहती है, तीन घंटा तू खाली ये व्लॉगिंग के लिए निकालती है, जिसमें तेरे को सब पता चलता है कि कौन क्या कर रहा है। बैल्कनी में झूला कब बन गया तुझे नहीं पता है ना, कौन सी चीज़ कहाँ रखेली है तुझे नहीं पता, शैम्पू कहाँ रखेला है तुझे नहीं पता। बच्चे वहाँ पे बैग के ऊपर, वो कबर्ड के ऊपर जो मैट्रेस रखेला है उसके नीचे जाके छुप जाते हैं, वो भी इसको नहीं पता। और सोचो वो कितना डेंजर है, पैर फिसला, कुछ हुआ, बच्चे गिरे, सर फट गया या हाथ पैर टूट गया, ये औरत को कुछ भी नहीं पता। कितनी ज़्यादा लापरवाह और कितनी ज़्यादा बेशरम औरत है ये। और एक बात बता पिटारा कि अगर तेरे बच्चे ट्यूशन में पढ़ने जाते हैं, तेरे बच्चे स्कूल पढ़ रहे हैं, तो ये पेंटिंग के अलावा भी कुछ सिखाते हैं वहाँ पे? हाँ, कभी तेरे बच्चों से हमने कोई पोयम या कोई गिनती या कोई पहाड़े या कोई सबक ऐसा कुछ भी गुनगुनाते हुए पढ़ते हुए कभी भी हमने नहीं देखे। अगर देखे हैं तो सिर्फ और सिर्फ पेंटिंग। तो ये पेंटिंग के अलावा कुछ नहीं सिखाते तेरे बच्चों को स्कूल में? तो इससे पता चलता है कि बच्चे इसके ना स्कूल जाते हैं और ना ही ट्यूशन में पढ़ाई होती है, सिर्फ और सिर्फ बेबी सिटिंग होती है, क्योंकि इसको वही टाइम पे बाहर भटकना होता है ना, तो इसको डिस्टर्ब ना हो इसके लिए ये बच्चों को वहाँ पे छोड़ देती है। अच्छा, जो कल बोल रही थी पिटारा के बाहर नहीं निकलते, घर में रह रह के बोर हो गई थी, तो बाहर निकली, बहुत अच्छा लग रहा है, तो वो प्रूफ यही है पिटारा, देख ले आज भी तू बाहर निकली है, है ना।
डेली तू बाहर निकलती है, डेली तुझे भटकने को चाहिए, लेकिन फिर भी तू झूठ बोलती है कि घर में बैठे बैठे बोर हो गई थी। लख दी लानत तेरे ऊपर। वैसे पिटारा ने बोली कि कुछ काम है तो जाके आते हैं, फिर हमारे घर में मेहमान आ जाएंगे। तो ऐसा कौन सा काम था पिटारा जो तूने बताई नहीं? मतलब कि इतना ज़रूरी काम था, वही वाला काम होगा ना जो मेकअप लेके जाना पड़ता है साथ में। हम्म, वही वाला काम होगा। अच्छा देखो, जब ये जा रही थी ना तो वापस आने के टाइम, जाने के टाइम पे इसने बोली कि एक घंटा रहता है, आते टाइम पे हम लोग मुस्तफ़ा को भी लेके आएंगे, उसकी एकेडमी छूटने का टाइम हो जाएगा। लेकिन जब ये वापस आई ना तो मुस्तफ़ा इन लोगों के साथ में नहीं था। मीन्स के पिटारा एक घंटे में वापस नहीं आई, पिटारा ने चार घंटे पूरे लगा के आई। दूसरी बात कि यहाँ पे सोचने वाली ये है कि मुस्तफ़ा को फिर लेकर कौन आया, कौन लेकर आया। अब आप लोगों को मैं बताती हूँ। जैसे पिछली बार ये गई थी और बताई थी ना कि मैं बाहर गई हुई हूँ, और फिर आने के बाद में बताई कि हस्बैंड ने टीवी निकाल दिए, और वीडियो में जता रही थी कि हस्बैंड मेरे साथ था। मीन्स के इसको घोंचू ने छोड़ के घर पे आ गया था, टीवी निकाल दिया था, फिर ये आई तो टीवी नहीं थी। उसी तरह से घोंचू ने इसको कहीं पे छोड़ दिया, फिर वो आया घर पे बच्चों के ऊपर नज़र रखने, मतलब संभालने, और फिर टाइम पे वो जाके मुस्तफ़ा को एकेडमी से भी लेकर आया, और फिर बाद में पिटारा को वो पिक करने के लिए गया था। तो ये सारी वीडियो थी, लेकिन पिटारा ने बताई नहीं, जैसे वो हमेशा छुपाती है कि वो कहाँ गई होती है कहाँ नहीं, कितने घंटे लगा के आई होती है। पिटारा के अगर बच्चों को देखोगे तो इतने गंदे उनके इसके बच्चे वही सारे कपड़े पहने हुए हैं, और बाल देखो, इसने जो शुरू में आयत को दिखाई, वीडियो एंड होए तलक के आयत उसी हालत में थी, उसके बाल तलक के नहीं बने। और इसने बस ये जताती है कि मैं तो बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ, मेरी जान, मम्मा की जान, शहजादी, बस बोलने के लिए होता है। बच्चों की हालत देख के पता चलता है पिटारा कि तू उसको कितना शहजादी समझती है। ठीक हो गया। दूसरी बात, ये कपड़े भी इसने जानबूझ के दिखाई है इसकी अम्मा के, कि लोगों को लगे कि ये कपड़े उपड़े खरीदने गई है। अगर कि ये कपड़े खरीदती तो ये वीडियो ज़रूर बनाती, जाहिर सी बात है कंटेंट नहीं है इसके पास में। अगर ये मार्केट जाके कपड़े खरीदती तो क्या ये वहाँ पे नहीं दिखाती? देखो ना हस्बैंड कैसा, ये अम्मी के ऊपर अच्छा लगेगा, ये अम्मी के ऊपर अच्छा लगेगा, ये देखो सॉफ्ट है, ये देखो कॉटन का है, ऐसे कर कर के ये ज़रूर दिखाती। लेकिन ये कपड़े पहले से पड़े थे जो इसने कबट में से निकाल के दिखा दी, ताकि लोगों को ये यकीन आए कि ये बाज़ार गई थी, ये कपड़े वपड़े खरीद के आई है। एक्चुअली में गोंचू इसको कहीं पे ड्रॉप करके आया था और फिर लेके आया, और उसके बीच में उसने मुस्तफ़ा को लेके आ गया था, जो कि पिटारा ने नहीं दिखाई। इतनी ये मक्कार औरत है। एक और हिंट दूँ आप लोगों को, देखो जब मुस्त-, पिटारा जब जा रही थी ना मुँह मारने के लिए, तो उसके बाल देखना एकदम सही से बंधे बने हुए थे, और जब वो वापस आई है ना तो उसके बाल ऐसे बिखरे हुए थे जैसे इंसान बिस्तर में लेटा है, आराम करता है, ये सो के उठता है तो बाल जैसे बिखर जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं ना, वैसे उसके बाल ख़राब हुए पड़े थे। तो ये बहुत बड़ा प्रूफ है पिटारा कि तू मुँह मारने के लिए गई थी, घटिया औरत। और घोंचू गधेड़े को देखो कि बाहर से आके डायरेक्ट वो उसको उठा लिया आयत को। और वहाँ पे अगर कौसर के इधर देखोगे तो बच्चा हाथ उठा उठा के बोलते रहता है मेरे को उठाओ मेरे को उठाओ, लेकिन ये उठाता नहीं है वो बच्चे को। और यहाँ पे ये नाजायज़ को उठा उठा के भटकते रहता है, घटिया आदमी। हाँ भाई, अब आ जाते हैं घोंचू की जॉब के ऊपर। पिटारा ने थंबनेल लगाई, हस्बैंड को जॉब लग गई, मिल गई, इस तरह से कुछ लगाई। और फिर वीडियो में लेक्चर दे रही है कि जब से हमने काम शुरू किए हैं तब से कितने रिलैक्स हो गए हैं, यहाँ वहाँ हमारा ध्यान ही नहीं जाता है, और तुम्हें ना दिल लगा के जॉब करना, बहुत अच्छे से काम करना, और देखो इसमें बिजी रहना। तो एक बात बता पिटारा, पहली बात तो वो कहीं से भी नहीं लग रहा है देखने में कि वो जॉब कर रहा है, ठीक है, वो साफ उसके मुंह से ही पता चलता है कि वो दलाली कर रहा है तेरी। और ये हिसाब किताब जो तू आज दिखा रही है ना, ये हिसाब किताब ये सिर्फ आज नहीं कर रहा है, ये बहुत सालों से, जब से तूने डी वाला काम करना शुरू की है ना, तब से ये हिसाब किताब कर रहा है। ये सबसे तेरी डीले करवाता है कि तू कितना लेंगी, कितने घंटे देंगी, क्या करेंगी क्या नहीं करेंगी, वो सारा कुछ काम ये देखता है। और ये आज जॉब पे नहीं लगा है, जब से तू डी वाले काम पे लगी है तब से ये तेरी जॉब कर रहा है। समझ आई? बाकी तूने क्या बोली कि ये वेला बैठा रहता है, फ्री रहता है पूरा दिन, इसके लिए मैंने इनको काम दे दी, बाहर वाले को क्यों रखूं। ये वेला बैठता है जो सुबह से उठ के बच्चों को स्कूल भेजना, ट्यूशन भेजना, और बच्चों को संभालना, घर की सब्जियां लाना, पौधों को पानी देना, साफ सफाई करना। पहले तो कपड़ा बर्तन झाड़ू पोता भी करता था, अभी चलो उतना नहीं करता है, लेकिन पूरा दिन वो कुत्ते की तरह यहाँ वहाँ भागता रहता है, काम करता रहता है। और तू बोल रही है कि वो फ्री रहता था, इसके लिए उसको जॉब पे लगा दी। लक दी लानत तेरे ऊपर मोटी सांड, बल्कि फ्री तू बैठी रहती है, तू लग कोई जॉब पे, तू कर कोई काम मनुष्य औरत। वैसे घटिया औरत के अंदर कितना गुरूर आ गया है ना, अपना काम अच्छे से करना, जॉब अच्छे से करना, उसको सुना रही है। अरे लख दी लानत है तेरे ऊपर, तेरे ऐसी औरतें हैं ना, तेरे ऐसी औरतों को कोई है ना अपने घर की इज्जत नहीं बनाना चाहता है। तेरे ऐसी औरतें हैं ना बाजार की रौनक बनती है, और तू उसको जॉब दे रही है, दलाली का जॉब कर रहा है, काफ़ी नहीं है घटिया कहीं की। अच्छा, इसने ये भी बोली कि मेरे घर पे मेहमान आ रहे हैं, मेरे को डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब कि कोई आता है तो पहले ही पीछे लगा देना अपने कुत्तों को उनके, ये सारा कुछ गेम ये खेल लेती है। फिर बोल रही है मैंने सारी चीज़ें छुपा दी हूँ जो मैं बिजनेस कर रही हूँ, तो वो सारी चीज़ें मैंने छुपा दी हूँ। मीन्स कि ये जताना चाहती है कि ये जो राबिया कहानी आ रही है ना तो वो देख लेंगी तो वो बातों को लीक कर देंगी। इसके लिए इसने ये बोली कि मैं इन सारी चीज़ों को भी छुपा दी हूँ और ये लोग चले जाएंगे ना उसके बाद में मैं अनाउंस करूँगी, ये देखो ये साफ़ कर दी वो कर दी, लोग आने वाले हैं। मतलब कि कितना जलील करती है ये आने से पहले ही कि ये जताना चाहती है कि कोई ना आए मेरे घर पे। सोचो कितनी घटिया औरत है। और एक बात सोचो आप लोग कि ये इससे पहले वाले वीडियो में फसादन को जाके पैसा देकर आई, ठीक है, इस वीडियो में राबिया कहानी का बता रही है कि वो आ रही है, अब उसको भी पैसे देंगी और थोड़े दिन में झाड़ू वाली चुड़ैल के पास तो ये जाने ही वाली है, उसको भी पैसा मिलेगा। वहाँ से डीडी दल्ला बोल रहा है कि वो भी आने वाला है, उसको भी पैसे। मतलब के पिटारा ऐसे गंदे काम तूने करके रखी है कि तेरे को इन लोगों को पैसा हर महीने दो महीने में बांटना पड़ता है ना। याद है ना बीच में भी ये गई थी तो दज्जाल के पास गई थी, राबिया कानी के हस्बैंड के पास, और बोले उसने बताया था कि मेरे ऑपरेशन का पैसा इसने दी, तो तभी भी स्पेशल ये उसके इधर पैसा देने गई थी। तो कितनी घटिया औरत है ये, कैसे पैसे बांटती है इन लोगों को झूठ बुलवाने के लिए, मुंह बंद रखने के लिए। और उन लोगों को भी हराम का पैसा अपने बच्चों को खिलाने का कितना शौक है नहीं। मतलब अभी पैसे बांटने का मन तो चल रहा है, कुत्तों को हड्डियां बांटने का। लख दी लानत है तुम लोगों के ऊपर। चलो ये लोग तो है ही बेगैरत। करते हैं इस वीडियो को यहीं पे एंड। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। हाँ एक बात बताने भूल गई थी कि ये जो स्टैंड का माप ले रहा था गोचू, और ये बोल रही थी ना कि आयत तैयबा के लिए बना दो, इसके लिए बना दो, उसके लिए बना दो, तो नहीं, ये जो बिजनेस करेंगी ना उसके लिए ये स्टैंड बनवा रही है, ना कि आयत तैयबा के लिए। और आगे जाके आप लोगों को देखने के लिए भी ज़रूर मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।